दुन्या के ऐसे रित्ती रिवाज जिन्हे सुनकर होस उड़ जाएंगे एक दर्दनाक रिवाज सातेरे मावी नामक एक कबिला अपने दर्दनाक रिवाज के लिए परसिद है जिसके अनुशार जैसे ही कबिले का कोई लड़का बड़ा हो जाता है या फिर अपनी जवाणी में कदम रखता है तो उसे अपनी मरदानगी का नमुना पेश करना पड़ता है मरदानगी शाबित करने के लिए क्या क्या करना पड़ता है रिवाज के अनुशार वह लड़का कबिले के एक व्यक्ति के साथ पास के जिंगल में जाता है जहां उसे बुलेट चीटिया खुजने का काम दिया जाता है यह चीटिया दुनिया की सबसे तेज काटने वाली परजाती में से एक है इसलिए उन्हें बुलेट की रफ्तार से काटने वाली चीटिया का जाता है बुलेट चीटिया चीटियों को एकटा करने की बाद उन्हें एक नसे की दवा दी जाती है ताकि वे सो जाएं और उठने पर काटने को त्यार रहे जागने पर ये चीटियां खुद को एक बंद दस्ताने में पाती हैं जिससे गूसे के मारे ये चटपटादी हैं कुछ मिंटों का दर्द इन ही चीटियां चीटियों के बीच के लिए दस्ताने में कबिले के उस लड़के के हाथ डाल दी जाते हैं और फिर सुरू होता है दर्द का इमतिहान यह हैं चीटिया उस लड़के के हाथों पर जोर जोर से काटती हैं कबिले के रिवाज के नुशार इन दस्तानों को कम से कम 10 मिनिट तक बांध कर नाचना होता है यह दि कोई लड़का इससे अधिक समय तक दर्द सहन कर लेता है तो उसे बेहत ताक्तोर माना जाता है दक्षिन भारत का ताइफोसुं त्योहार इससे भी अधिक दर्द ताइफोसुं नामक एक भारते रिवाज में दिया जाता है जहां बगवान मुरंगन जीन हिमाता की पारवति के पुतर कारतिक एक रूप में भी माना जाता है उनके जनम दिन के उसर पर लोग शरीर के विभिन भागों में चिद्दर करवाते हैं